I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life's fantastic. You know, just oh no, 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 oh sh. तो क्या ऐसे champions of the world में हूँ 3dxchetan, and if there is one thing जो कि हमको पसंद है apart from hating All Elite Wrestling, and that is कमियां निकालना। ओह मैन, किसी भी स्पोर्ट में आप किसी के भी फैंडम में हो, आपको बड़ा मज़ा आता है क्रिटिक करने में। एंड आज हम wwe की ऐसी ही गलतियों को पॉइंट आउट करने वाले हैं। Let's see कि वो गलतियां कितनी वैलिड हैं जो कि 2023 में उन्होंने अब तक करी है, उनके बुकिंग एरर्स। एंड आर्टिकल का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, कुछ चीज़ें हम छोड़ देंगे वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो। बट उसके अलावा जो मेन मेन चीज़ें उस पर रिव्यू करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले इन्होंने रखा है Bad Bunny not main eventing Backlash. I hope मैंने Bad Bunny बोला है, not Bad Money. And <laughs> Bad Bunny ने बैकलैश मेन इवेंट नहीं किया था, ये हम आज पढ़ रहे हैं, बट ट्रस्ट मी हमने उसी टाइम पे, मैंने अपनी रिव्यू वीडियो में ही ये बोल दिया था कि ये बैकलैश में ये वाला मैच मेन इवेंट नहीं था, because trust me when I say this, Cody Rhodes versus Brock Lesnar भले ही कितना भी हाइप वाला मैच हो, I think अगर उन्हें पता था कि ये लोग ऐसा करने वाले हैं एंड उनको ज़्यादा पता होगा कि Bad Bunny की ऑडियंस किस तरीके की है पुएर्तो रिको में, तो I think उन्हें ये चीज़ अगर पहले से पता थी then they should have put that in main event, और मेन इवेंट वर्दी मैच स्पेशल लग सकता। मैं तो अभी भी मेरे को ये लगता है कि शायद से यही मेन इवेंट था। मैंने विकीपीडिया पे जाके चेक किया कि एक मिनट यार ये याद सा आ रहा है मेरे को, मेन इवेंट तो यही था, बट then I realise नहीं यार, Cody Rhodes versus Brock Lesnar का ही मेन इवेंट था, ये इन्होंने पहले डाल दिया था। तो of course that was very bad decision, specially अगर आप उसी जगह पे कर रहे हो और दोनों सुपरस्टार वहीं के। It is not कि सिर्फ Bad Bunny, but Damian Priest भी वहीं का है। अगला इन्होंने रखा है Matt Riddle का रिटर्न हो गया है मैसअप। Matt Riddle आ यार अगेन मैंने कहा था कि यार Matt Riddle का जो पिछला साल था वो बड़ा ही कमाल का रहा था, और उसके बाद Matt Riddle हग्गा हो गया। I don't know किसकी वजह से हो रहा है, क्या बैक स्टेज में Matt Riddle की जो हरकतें हैं उसकी वजह से इन्फ्लुएंस होता है, बट अगर ऐसा होता है तो फिर वो मेन इवेंट स्टोरी लाइन्स में कैसे घुस जाते हैं। अभी हमने देखा ब्लड लाइन वाली स्टोरी लाइन में घुस गए थे और जैसे घुसे थे वैसे ही निकल भी गए, अचानक से घुसे अचानक से निकल भी गए, पता भी नहीं चला। I mean I don't know man, maybe Randy Orton का वेट हो रहा है यहाँ पे, मे बी they were expecting कि शायद से रैंडी ऑर्टन ठीक हो जाएगा तब तक, लेकिन रैंडी ऑर्टन की इंजरी और भी ज़्यादा सीरियस हो गई। तो ऐसे में रिडल का जो रिटर्न है मैं सब तो मैं डेफिनेटली कहूँगा, क्योंकि हम तो पिछले साल ही एक्सपेक्ट कर रहे थे इधर something is something big is going to happen for Riddle. Big तो छोड़ो, बेचारा देखने को मिल जाए सही सलामत चप्पलों में, वही बहुत है। अगला है infrequent Roman Reigns title defences, यानी कि roman reigns की चैंपियनशिप डिफेंड ही नहीं हो रही है। Roman Reigns और रे मिस्टीरियो का हुआ भी है ना लाइव इवेंट में, उसके पहले पेपर व्यूज में तो कुछ था ही नहीं, टैग मैचेस में आ रहा है बंदा। अब आए भी क्यों ना, जब ब्लड लाइन की स्टोरी, या तो फिर आप स्टोरी ले लो या फिर आप ज़बरदस्ती के मैचेस ले लो जो कि ट्रेडिशनली होते आए हैं। वो इसीलिए होते आए थे क्योंकि उनके पास बड़ी स्टोरी लाइन नहीं थी, और अगर थी भी तो उनके पास ब्लड लाइन जैसी स्टोरी लाइन नहीं थी, उनके पास सोलो स्टोरी लाइन थी, तो इसीलिए वो लड़ते भी थे। अब इनके पास खुद एक सोलो है, तो ऐसे में कभी कभी टैग टीम तो आनी बनती है। और ऊपर से यार क्या बात, I don't know man, इनको, इनको चाहिए इस हाथ में सोना हो और इस हाथ में डायमंड हो, ऐसा नहीं होने वाला। एक हाथ को तो सेक्रीफाइस करना पड़ेगा ताकि आप वहां से चीज़ें उठा सको। और ऊपर से सिर्फ अभी दो ही तो पेपर भी हुए हैं, एक बैकलैश गया और एक अपना अभी सऊदी अरेबिया वाला गया, और दोनों में ही हमें Roman Reigns के टाइटल डिफेंसेस नहीं देखने को मिले। It's okay, पर एटलीस्ट Roman Reigns का वो हमें टैग मैच तो देखने को मिला। एंड गेस what, अभी एक और टाइटल डिफेंस नहीं होगा जो कि अभी <laughs> मनी इन द बैंक आ रहा है, क्योंकि उसमें भी टैग टीम मैच है। हाँ, ये कह सकते हैं कि पेपर व्यूज की जगह क्या पता स्मैकडाउन में लड़ता, लेकिन Roman Reigns अब इतना बड़ा बन चुका है कि वो स्मैकडाउन में तो लड़ने वाला है नहीं। तो ऐसे में ये बड़ी ही दिक्कत वाली बात हो जाती है कि भाई क्या बोले ऐसे में, है। ऊपर से जब इतना बड़ा चैंपियन बन जाए तो आप उसको ऐसे ही कभी भी तो नहीं लड़वा सकते। अरे भाई तू सुपरस्टार होगा अपने घर में, लेकिन हमें तो चाहिए तू, कोई बात नहीं, तू किसी छोटे, तू अपोलो क्रूज से लड़ ले, रोमन वर्सेस अपोलो करा देंगे हम, लेकिन तेरे को आना पड़ेगा। ऐसा तो नहीं कर सकते। चाहिए तो फिर हमें बड़ी राइवलरी ही चाहिए और बड़े पैमाने पे चाहिए। तो I don't know कि इस, इस पर मेरे को क्या बोलना चाहिए। I think जैसा चल रहा है सही चल रहा है। अब तो आपके पास एक और वर्ल्ड चैंपियन है Seth Rollins, so enjoy that ना। For me I think world championship की क्लास ऐसे ही होती है, आप वर्ल्ड चैंपियन तभी दिखोगे जब आप थोड़ा कम दिखाई दोगे। स्पेशली ऐसा नहीं कह रहा मैं चैंपियनशिप जीतते ही कम दिखने लग जाऊँ कि भैया अब तो मैं जा रहा हूँ ना। एटलीस्ट Roman Reigns ने दो साल तक डोमिनेंस तो दिखाया, अब क्यों आया वो बंदा है, क्यों? भाई मैं सही बता रहा हूँ, यू आर लकी कि ट्रिपल एच है। अगर मैं होता ट्रिपल एच की जगह, मैं तो Roman Reigns को टैग मैच में भी नहीं डालता, मैं तो सीधा समर स्लैम में बुलाता। So you should feel lucky. अगला है Bray Wyatt का मैस कर दिया। अरे Bray Wyatt का मैस, ये Bray Wyatt का मैस wwe ने नहीं किया है, ठीक है। ब्रे wwe का आइडिया हो ही नहीं सकता वो माउंटेन ड्यू ब्लैक मैच जो भी था, पिच ब्लैक मैच, ये Bray Wyatt का ही आइडिया होगा, मेरे से गारंटी से लिख के ले लो। उल्टा Bray Wyatt ने हो सकता है कि और भयंकर आइडिया दिया होगा, ये तो wwe ने उसको थोड़ा नीचे लाते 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 इतना कर दिया कि चलो यार एटलीस्ट विजिबिलिटी तो रहे मैच के अंदर, वरना तो पता नहीं Bray Wyatt ने क्या सोचा होगा कि मतलब फुल असुर लेवल शिट सोची होगी कि जैसे असुर में नहीं हो रही थी किलिंग्स, उस टाइप के मैचेस सोचे होंगे Bray Wyatt ने। और मैं यहाँ पे किसी का दोष नहीं दूंगा, I think Bray Wyatt screwed Bray Wyatt, that's what I think. तो Bray Wyatt का जब रिटर्न होगा वहां पर Bray Wyatt के ही हाथ में चीजें रहेगी, wwe के हाथ में कुछ नहीं रहेगा। If, if WWE has given you the freedom then use it carefully, and ये Bray Wyatt के केस में बहुत इजीली अप्लाई होता है। अगला इन्होंने रखा है ending Brock Lesnar versus Bobby Lashley on a disqualification. Brock Lesnar versus Bobby Lashley, I, I don't know man, क्यों करते हैं, क्यों इनको दिखाया नहीं जाता कि एक बंदा ओवर भी हो सकता है, एक बंदा हरा भी सकता है दूसरे बंदे को। स्पेशली जब बड़े स्टार्स की बात आती है तो बहुत दिक्कत में आ जाते हैं कि भाई अब, अब कैसे हम इस सुपरस्टार को हराए? चलो brock lesnar ही नहीं हराया जा रहा, इमेजिन roman reigns को कैसे हराएंगे फिर ये लोग। अभी क्या है, जब तक ब्लड लाइन की स्टोरी अच्छी चल रही है तब तक तो कुछ पता नहीं चल रहा, but as soon as blood line की story is over you have to figure out कि roman reigns किस तरीके से हारने वाले हैं, because if you can not figure कि brock lesnar किस तरीके से हार रहे हैं then roman reigns तो भूल ही जाओ। Cody Rhodes was the guy जिसको कह रहे थे कि वो स्टोरी फिनिश करेगा, वो brock lesnar को सही से नहीं हरा पा रहा। ना just imagine the intensity Roman Reigns and Brock Lesnar created. तो ये ऑफ कोर्स डिस्क्वालिफिकेशन में तो कभी होना ही नहीं चाहिए था brock lesnar और बॉबी लैशली को, बट अगेन बॉबी लैशली अगर हरा भी देते तो भी इनको यही करना था, बॉबी लैशली को गायब कर देते रो से। तुम्हारी हिम्मत कैसी brock lesnar को हराने की, अब हम तुम्हें दिखाएंगे ही नहीं टीवी पे। एंड फाइनली इन्होंने रखा Cody Rhodes not finishing the story at WrestleMania 39। Come on, <laughs> ये कुछ ज्यादा नहीं हो गया भाई? Cody Rhodes finishing the story कहीं पत्थर पे लिख के आया था क्या कि भाई ये तो होना ही है, अगर ये नहीं हुआ देन आपको पनिशमेंट मिलेगी? No, it was never the case. In fact everybody knew कि roman reigns जीत रहा है। इवन दो मैं कह रहा था कि 50-50 है, बट मैं 50-50 इसीलिए कह रहा था कि चलो यार जो नए देख रहे हैं वो cody rhodes को सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन जो पहले से देख रहे हैं उन्हें कैसे लग रहा है कि cody rhodes जीत सकता था? देयर वाज नो वे, उनके प्रेजेंटेशन से ही पता चल गया था आफ्टर रॉयल रंबल। मैं तो मैं तो रॉयल रंबल से पहले cody rhodes को सपोर्ट कर रहा था, रॉयल रंबल के बाद से आई रियलाइज्ड कि नहीं भाई ये बंदे के थोड़े मुश्किल लग रहे हैं चांसेस, चुपचाप अपना शिफ्ट कर लो फोकस, और मैं roman reigns पे शिफ्ट हो गया। And guess what happened, Roman Reigns won the match. और cody rhodes अगर वहां पर जीत जाता, I don't know कि आज हम क्या कर रहे होते। Maybe Cody Rhodes versus Brock Lesnar ही हो रहा होता, but just for the championships, and Roman Reigns गायब हो चुके होते फॉर श्योर। roman reigns तो फिर ब्रेक पे ही चला जाता। So do you wanted that और do you wanted that masterpiece story line blood line जो क्रिएट कर रही है? मैं इसको over any day any day Cody Rhodes की स्टोरी से ऊपर रखूंगा, because I know Cody Rhodes की स्टोरी क्या है, क्या है, बस हराना, चैंपियनशिप लेना, ये तो सबकी स्टोरी है, हर किसी को ये, इवन टाइटस ओनील को ये चाहिए, अपोलो क्रूज को ये स्टोरी फिनिश करनी है। क्यों उनकी क्यों नहीं हो रही, तुम्हारी क्यों होनी है फिनिश? तुमने बहुत ज़्यादा मेहनत करी है। I, I don't understand this point. Just because he said कि I have to finish the story doesn't mean कि वो finish the story होनी ज़रूरी ही है। फेलियर्स हैपन और आपके साथ फेलियर हुआ है। Maybe next year, try next year. इस साल तो roman reigns का ही ईयर रहेगा बाबा। So I think for me definitely Cody Rhodes का हारना was the rightest decision they can take. And confidence तो मेरे को तभी आ गया था जब स्टोन कोल्ड ने सपोर्ट कर दिया इस स्टेटमेंट को कि roman reigns का जीतना was the best decision. And I was like अब तो कुछ सुनने की जरूरत ही नहीं है, अब तो पता ही चल गया कि भाई सही है यार, स्टोन कोल्ड बोल रहा है तो और क्या चाहिए। Anyways, that is it for this video. Definitely comments में आप अपनी तरफ से लिखकर बताना एक बुकिंग मिस्टेक या फिर एरर जो कि wwe ने अभी तक इस साल की है। कमेंट्स में लिखो, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।